Hello friends, welcome back to my channel Lata's garden and blog. तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सब भी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। और उसी व्यस्तता से थोड़ा सा टाइम निकाल के आप लोग हमारी वीडियो देखते हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ फ्रेंड्स एक लाइक तो बनता ही है। और अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिए और प्यारे प्यारे कमेंट भी किया कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं गणेश बेल के बारे में बात करूंगी, जिसके फ्लावर रेड कलर के फ्लावर आते हैं, जिसमें बहुत ही सुंदर लगता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है गणेश बेल, देख रहे हैं ना, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, देख सकते हैं। और इसकी जो पत्तियां हैं ग्रीन ग्रीन, एकदम खूबसूरती इसके बढ़ाए हुए हैं रेड फूल के साथ। देखिए ग्रीन पत्ती, वाओ, ऐसे लग रहा है आर्टिफिशियल है, देख सकते हैं। और ये फ्लावर सुबह को खिलते हैं फ्रेंड्स और दोपहर होते होते मुरझा जाते हैं। और देखिए अभी कलियां भी कितनी आई हुई है, बहुत ही ज़्यादा। और रेनी सीज़न का फ्लावर है फ्रेंड्स, रेनी सीज़न ही खिलता है। और ये मेरे मायके के घर के छत में लगा हुआ है फ्रेंड्स, छत के बाउंड्री वाल के रेलिंग में लगा हुआ है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और छोटा सा यहाँ पर गमला है, उसी में लगा हुआ है। और इसकी बेलें कितनी फैली हुई हैं देख सकते हैं। ऐसा लग रहा है जैसे कि डेकोरेशन किया गया हो, जैसे कि झालर लाइट को लगाया जाता है, वैसी इसकी खूबसूरती बनी हुई है फ्रेंड्स। तो इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर से जगह दें, अपने घर में लगाएं, अपने आंगन में लगाएं और छत में लगाएं। और इसे आप हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हैं, ये लटकते हुए काफ़ी खूबसूरत लगेंगे। और देख सकते हैं यहाँ पर इतनी ज़्यादा इसकी बेलें फैल गई हैं। और फ्रेंड्स, इसे आप सीड से ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। और एक बार इसे अपने गार्डन में ले आओगे तो सालों साल चलता रहेगा। इसकी बीज इधर उधर गिर के बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाते हैं। इसे एक बार लाने की ज़रूरत है अपने गार्डन में। और अभी मैं अपने गार्डन में नहीं लाई हूँ क्योंकि इसका सीड अभी पका नहीं है, और पकेगा तो मैं अपने गार्डन में भी लाऊंगी और गमले में लगाऊंगी। देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। इसे गणेश बेल के नाम से जाना जाता है। और छोटे छोटे पिंक कलर के फ्लावर आते हैं, लेकिन इसमें वाइट कलर भी रहता है और पिंक भी होते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा रेड ही देखी हूँ। और नर्सरी में देखी, और नर्सरी में भी ये आसानी से मिल जाएंगे फ्रेंड्स, तीस चालीस रुपए में। तो देख रहे हैं, देख इतना मतलब बूसी हो गया है और इसमें बहुत सारी कलियां भी लगी हुई हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें एक बात और बताना चाहूँगी कि इसमें खाद कौन सी डालते हैं। तो इसमें सिंपल सा ज़्यादा इसको केयर करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें गोबर की खाद और राख, जो हम कंडे जलाते हैं गोबर के उपले के, वो राख दोनों मिक्स करके इसमें डालते हैं, तो वो बहुत अच्छा इसमें काम करता है खाद का। और फर्टिलाइज़र, लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर देना चाहोगे तो आप इसमें सरसों के दाने को पीसकर उसको, उसका लिक्विड घोल बनाकर आप इसमें डाल सकते हैं। तो आपके इस गणेश बेल में भर भर के फ्लावर आएँगे, देखिए इस तरीके से। और फूलों की एकदम बारिश होगी, रेड रेड काफ़ी खूबसूरत लगेगा, देख सकते हैं। बिल्कुल आर्टिफिशियल लग रहा है, जैसे कि आप मनी प्लांट आर्टिफिशियल रखते हैं वैसे ही इसकी बेल भी लग रही है। देखिए कटीली कटीली इसकी, कठिन कठिन जैसे इसकी पत्तियाँ काफ़ी खूबसूरत लग रही हैं। तो फ्रेंड्स, ये गणेश बेल के बारे में मैं छोटी सी आप लोग को जानकारी शेयर की हूँ। तो प्लीज़ आप लोग को अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और और भी कुछ जानकारी चाहिए या फिर आप लोग मुझे कुछ सजेशन करना चाहोगे इसके तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी छोटी सी जानकारी गणेश बेल के बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।